हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपकी अपनी चैनल Cric11 Prediction में। गाइस, आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान तीन टी ट्वेंटी आई मैचों की श्रृंखला का पहला मुकाबला आज शाम साढ़े सात बजे आप लोगों को दस मई को होता हुआ दिख जाएगा। सेम आईपीएल के वक्त पे ये मैच आप लोगों को होता हुआ दिखेगा, ठीक है। सारे लोग आईपीएल में व्यस्त हैं। वैसे में अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप लोगों को वीडियो में इंफॉर्मेटिव नॉलेज मिलने वाली है, इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, जिससे कि आप लोग एक बहुत अच्छी टीम अपनी बना सकते हो। और लास्ट में मैं भी बताऊंगा कि मेरी क्या कुछ टीम बन के रेडी हो रही है। Ground record, venue record, pitch pitch report, head to head, सब कुछ ए टू जेड आपको वीडियो में मालूम चलने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको जैसे मैंने बताया स्टार्टिंग में कि तीन मैचों की श्रृंखला खेली जाएगी, जिसका पहला मुकाबला देखो आयरलैंड में ही होने वाला है, ठीक है। तो पाकिस्तान की जो टीम है आयरलैंड का दौरा कर रही है। अगर रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो आयरलैंड की टीम पिछले पाँच में से तीन मैच को विन की है, दो मैच हारी है। पाकिस्तान टीम पिछले पाँच मैच में दो मैच जीती है, दो मैच हारी है, एक मैच अबॉन्डेड हुआ है। पाकिस्तान टीम पिछला सीरीज अपने होम ग्राउंड मतलब कि पाकिस्तान में ही खेली थी, जो कि अगेंस्ट न्यूजीलैंड पांच टी ट्वेंटी आई मैचों की श्रृंखला थी। दो की दो दो से यहाँ पे बराबरी पे होके सीरीज यहाँ पे साझा की गई थी, एक मैच अबॉन्डेड हुआ था इसी मैच में, ठीक है। अब ये मैच कहाँ पे खेला जाएगा तो डबलिन आयरलैंड में आप लोगों को होता हुआ दिख जाएगा। देखो आयरलैंड टीम को हल्के में मत आंकना, और पाकिस्तान टीम वैसे अनएक्सपेक्टेड टीम है, जब दिन रहेगा तो बहुत गजब खेल भी सकती है। अदरवाइज देखो आयरलैंड की टीम, आप ऐसा मत सोचना कि पाकिस्तान टीम एक तरफा विन करेगी, ठीक है। देखो वैसे मजबूत है पाकिस्तान की टीम, लेकिन आयरलैंड भी कड़े का टक्कर देने वाली है। बॉलिंग विकेट बताई जा रही है, बाकी जो तेज गति के बॉलर्स होते हैं इंपॉर्टेंट है। देखो बारिश के चांस बताए जा रहे हैं। अब आपको मालूम है आयरलैंड इंग्लैंड सेम कंडीशन होते हैं, बारिश वगैरह कभी भी स्टार्ट होती है कभी भी बंद हो जाती है, तो बारिश के भी चांसेस हो सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। एक सौ बत्तीस विकेट माफ़ कीजिएगा एक सौ बत्तीस रन यहाँ पे टोटल एवरेज स्कोर बनता है पिछले पाँच मैचों के बेस पे, जिससे कि आप लोग अंदाज लगा सकते हो कि बॉलिंग विकेट ही रहने वाली है। एक सौ बीस में एक सौ बत्तीस बनने का मतलब यही होता है। बारह टोटल विकेट गिरे हैं, आठ विकेट पेसर्स व चार विकेट स्पिनर्स ने इस ग्राउंड पे निकाले हुए हैं। वीडियो में और भी डीप अभी हम लोग चलते हैं, वीडियो को अच्छे से समझते हैं। अब देखो दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, तो यहाँ पे आप लोगों को पाकिस्तान टीम की देखने को मिल रही है, यहाँ पे आप लोगों को आयरलैंड टीम का मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। I think यही प्लेइंग इलेवन होनी चाहिए, आप देख सकते हो। पिच रिपोर्ट देखो, बैटिंग बॉलिंग वैसे ओवरऑल बॉलिंग विकेट मान के चलना, जो यहाँ पे है फर्स्ट इनिंग का स्कोर है एक सौ चालीस से एक सौ पचास रन है, हाईएस्ट स्कोर एक सौ बावन पाँच विकेट के नुकसान पे बना था, लोवेस्ट एक सौ सत्रह रन बना था। तीन मैच हुए हैं जहां पे बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने एक, चेज करने वाली साइड ने दो मैच को विन किया है। अब देखो पाकिस्तान टीम के तरफ से इन लोगों की क्या कुछ मैंने प्लेइंग इलेवन बताया, उसी के बेस पर हम लोग देखते हैं खिलाड़ी रिसेंट फॉर्म वगैरह क्या रखते हैं। तो सैम आयूब के साथ बाबर आजम ओपन करेंगे। देखो सैम आयूब पिछला सीरीज खेले थे ना, उसमें इनका बेहद ही बुरा फॉर्म था, एक ही पारी आई थी जहां पे एक बत्तीस रनों का स्कोर किए थे बाईस बॉल खेल के, ठीक है। बाकी टोटली फ्लॉप थे, लेकिन जब पीएसएल चल रहा था ना फरवरी में तो ये बहुत अच्छे फॉर्म में थे।
वही देखो बाबर आजम वैसे कंसिस्टेंट बैटर है, परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक है, स्ट्राइक रेट का थोड़ा सा इनका मसला रहता है, अदरवाइज ये बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। वहीं मोहम्मद रिजवान देखो पिछला जब सीरीज खेला जा रहा था तो इंजर्ड हो गए थे, लेकिन अब ये आई थिंक फिट है और खेलते हुए दिख जाएंगे, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। उस्मान खान, इनका भी कोई खासा फॉर्म नहीं है, पिछले मैच में 24 में 31 करके आ रहे हैं पिछले सीरीज में, ठीक है। उससे पहले एक देखिएगा 40 बॉल में संतावन करके आ रहे हैं, लेकिन भरोसा उतना इन पे किया नहीं जा सकता है क्योंकि हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, यंग खिलाड़ी हैं, ज़्यादा प्रेशर ले नहीं पा रहे हैं, अगर खेलेंगे तो अच्छा खेल सकते हैं। वहीं फ़खर ज़मान ये अच्छे फॉर्म में, पिछले दोनों मैच में अगेंस्ट न्यूजीलैंड गजब इन्होंने भाई ने परफॉर्मेंस किया है, बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। पीएसएल में इनका फॉर्म अच्छा नहीं था, लेकिन इंटरनेशनली ये अपना फॉर्म दिखा रहे हैं और जिनका पीएसएल में फॉर्म अच्छा था उस्मान खान, सैम आयुब, यो वो लोग थोड़ा सा लड़खड़ा गए हैं। वहीं इफ्तिकार अहमद एक ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, लेकिन बॉलिंग काफ़ी कम करते हैं, बैटिंग क्रम नीचे रहने वाला है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। शादाब खान इनफैक्ट सीवीसी वाले खिलाड़ी चार ओवर कंप्लीट करेंगे, प्लस आप लोगों को बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करते हुए दिख जाएंगे। इमाद वसीम देखो जब पीएसएल खत्म हो रहा था, जब आखिरी पड़ाव पे पहुंचा था ना, तो इन्होंने गजब परफॉर्मेंस किया था। स्टार्टिंग में उतना बेहतर परफॉर्मेंस नहीं था, लेकिन ख़त्म जब मैच हो रहे थे तब इन्होंने परफॉर्मेंस किया था। आप इनका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, कितनी बॉलों में कितना रन किए हैं, क्या कुछ विकेट इन्होंने निकाला है। बॉलर इनके इंपॉर्टेंट है, जहां पे शाहीन शाह अफरीदी हर मैच में कंटिन्यूसली विकेट निकाले हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन वाले विकल्प है। हारिस राउफ का भी फॉर्म बहुत अच्छा है, अब्बास आफरीदी भी देखा जाए तो अच्छे खासे फॉर्म में है। नसीम शाह का थोड़ा फॉर्म गड़बड़ दिख रहा है, ठीक है। वही मोहम्मद आमिर का भी थोड़ा सा फॉर्म गड़बड़ दिख रहा है। बाकी ऊपर से जो तीन बॉलर मैंने बताए वो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आयरलैंड की तरफ से देखिएगा एंड्रू बलबरीन के साथ पॉल स्ट्रेलिंग ओपन करते हुए दिख जाएंगे। देखो एंड्रू बलबरीन थोड़ा धीरे खेलते हैं, लेकिन एक कंसिस्टेंट बैटर माने जाते हैं, ठीक है। आ, ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, लोग इनको हो सकता है कम भी ट्राई करें, तो ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट है। पॉल स्ट्रेलिंग देखो वैसे एज आ ऑलराउंडर खेलते हैं, लेकिन पिछले काफ़ी वक्त से ये बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, बतौर बैट्समैन खेलेंगे तो बतौर बैट्समैन चाहो तो ले सकते हो, हार्ड हिटर बैट्समैन है, खेलेंगे तो लंबा खेलेंगे, अदरवाइज ये सस्ते में भी जाते हैं, ठीक है। लॉकिन टकर देखो इनके विकेट कीपर खिलाड़ी, फॉर्म तो उतना अच्छा नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन ये कंसिस्टेंट रहते हैं, प्लस इनके पास विकेट कीपरिंग का एडवांटेज है। हैरी टेक्टर आजकल ये प्रॉपर ऑलराउंडर की भूमिका निभा रहे हैं, ठीक है। ये आप लोगों को पार्ट टाइम बॉलिंग भी करके दे सकते हैं, या फिर हो सकता है हैरी टेक्टर पॉल स्ट्रेलिंग मिलके कुछ पार्ट टाइम बॉलिंग करें। कुटेस कैम्पर एक प्रॉपर ऑलराउंडर बताता चलूँ, साउथ अफ्रीका में ये पैदा हुए हैं, खेलते आयरलैंड के लिए हैं, अच्छे खिलाड़ी हैं, ठीक है। फॉर्म उतना अच्छा नहीं देखने को मिल रहा है, डिसेंट सा फॉर्म है, लेकिन खिलाड़ी अच्छे हैं। वहीं जॉर्ज डॉकरोल ग्रैंड लीग में ट्राई करना स्मॉल लीग के नज़रिए से बेस्ट में नहीं है, क्योंकि बैटिंग क्रम नीचे रहने वाला है, बॉलिंग कर नहीं रहे हैं। गैरेथ डेलनी की बात करते हैं, देखो कई बार ना गैरेथ डेलनी वन डाउन भी खेलने आ जाते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, प्लस लेग ब्रेक बॉलिंग करते हैं, फॉर्म ठीक ठाक सा इनका है। मार्क एडर देखो ये खिलाड़ी एक बॉलिंग ऑलराउंडर खिलाड़ी है, बैटिंग आने पे अच्छी खासी बैटिंग भी कर सकते हैं। बैरी मैकेटी भी बहुत गजब के फॉर्म में है, मार्क एडर भी एज अ बॉलर बहुत अच्छे फॉर्म में है। क्रेक यंग का भी फॉर्म देखिएगा बहुत अच्छा है। वही बी वाइट देखो इनको लोग कम ट्राई करेंगे, स्पेशली सेकेंड इनिंग के बॉल में ना बी वाइट पे आप लोग जरूर ध्यान रखना।
कुछ रिसेंट मैच जो कि इस ग्राउंड ग्राउंड पे बने गए बने हैं। पहले देखो पाकिस्तान आयरलैंड का एक मैच था, यहाँ पे पाकिस्तान की टीम एक सौ उनसठ बनाई थी, आयरलैंड की टीम 120 बनाई थी। पाकिस्तान की टीम उनतालीस रनों से मैच को विन कर गई थी, ठीक है। अच्छा, इस ग्राउंड पे देखिएगा जिम्बाब्वे की टीम 124 बनाई, आयरलैंड की टीम इसको चेज नहीं कर पाई अपने होम ग्राउंड पे, मैच 119 बना के ऑल आउट हो गई भाई। पेसर्स को 11 विकेट, स्पिनर्स को मात्र एक विकेट। आयरलैंड 174 बनाई, अब जिम्बाब्वे इसको चेज नहीं कर पाई, ठीक है। पेसर को 10 विकेट, स्पिनर को 3 विकेट। एक और मैच देखिएगा, आयरलैंड 178 बनाई, जिम्बाब्वे अगेन 138 बना के ऑल आउट हो गई। पेसर्स को 8 विकेट, स्पिनर्स को 3 विकेट। जो पेसर्स है ना भाई, वो आपको कोहराम मचा देंगे। पेसर्स बहुत इंपॉर्टेंट है और दोनों टीमों की तरफ से देखिएगा जो तेज गति के बॉलर हैं ना, गजब फॉर्म में भी हैं। यहाँ पे भी मैंने दिखाया, यहाँ पे भी दिखाया, तो आप लोगों को बॉलर्स पे ही फोकस करके ज़रा चलना है। प्लेयर्स बैटल है, आप चाहो तो देख सकते हो। बाकी चलो देखते हैं हमारी क्या कुछ टीम बन के रेडी हो रही है। तो दोस्तों बात करते हैं आ, सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन, तो रिजवान खेलेंगे, इंपॉर्टेंट है। अब देखो पहले रिजवान बाबर ओपन करते थे, ठीक है, लेकिन अब सैम आयूब ओपन कर रहे हैं। लेकिन मेरे ख्याल से ना यार रिजवान को ही ओपन करना चाहिए। ये खिलाड़ी बहुत गजब के खिलाड़ी हैं, इन्हीं के साथ जो ओपनिंग पार्टनरशिप थी ना बाबर की, वो अव्वल दर्जे की थी। तो रिजवान ओपन करेंगे तो और भी इंपॉर्टेंट है। उस्मान खान को ग्रैंड लीग में और टकर को ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। बात करते हैं दोस्त बैटिंग सेक्शन से, बाबर आजम इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, चाहे किसी भी इनिंग में बॉलिंग करें। देखो फ़खर जमान एक हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, लेकिन इनका फॉर्म अच्छा है, तो इस वजह से मैं टीम में लेके चल रहा हूं। और Harry Tector part time bowling कर सकते हैं, पॉल स्ट्रेलिंग भी पार्ट टाइम बॉलिंग कर सकते हैं, प्लस अपने होम ग्राउंड में मैच खेल रहे हैं तो दोनों को मैं लेके चल रहा हूँ। मैंने आप लोगों से क्या कहा है कि थोड़ा सा बॉलिंग विकेट रहने वाली है, तो अगर बॉलर्स को भी आप अपने टीम में ले रहे हो ना तो बुरा विकल्प नहीं है, लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कम से कम एक से दो बार ये बॉलिंग करके दे सकते हैं, प्लस टॉप फोर में दोनों बैटिंग करेंगे तो इंपॉर्टेंट है। सैम आयूब को ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, ठीक है, क्योंकि ओपन कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना यह है कि रिजवान ओपन करेंगे ज़्यादा बेहतर विकल्प रह सकते हैं, ठीक है, मेरा मानना यह है, लेकिन चांसेस है कि आयूब ही ओपन करें। एंड्रू बलबरीन खेलेंगे ना तो ग्रैंड लीग में इनको भी ज़रूर ट्राई करना। ऑलराउंडर से शादाब खान इंपॉर्टेंट है, कूटेस कैंपर भी इंपॉर्टेंट है, मार्क एडर भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये तीनों एक प्रॉपर ऑलराउंडर है। इमाद वसीम को जीएल में ज़रूर लेके चलना। गैथ डेलनी, जैसे मैंने कहा कई बार ये वन डाउन खेलने आ सकते हैं, तो वन डाउन खेलेंगे प्लस तीन से चार ओवर अगर बॉलिंग कर देते हैं तो इंपॉर्टेंट है। स्मॉल लीग में तो कोई इनको नहीं ले जाएगा, लेकिन ग्रैंड लीग में आप ज़रूर फोकस करना। बॉलिंग से देखो शाहीन साफरीदी, आमिर और हारिस राउफ को टीम में मैंने ट्राई किया है। विकल्प है देखो बैरी मैकेटी अच्छे फॉर्म में, जैसे मैंने वीडियो में भी आप लोगों को दिखाया, एक बार फिर से मैं वीडियो पे आता हूँ। और बॉलिंग विकेट है तो आप लोग बॉलर को ज़रूर फोकस करना। देखो Barry McCarthy, Craig Young, Mark Adair, ये जो तीन बॉलर हैं, अगर आयरलैंड की टीम फर्स्ट बॉल करेगी ना तो तीनों डेथ में बॉलिंग कर सकते हैं। डेथ में बॉलिंग करने का मतलब कम से कम दो विकेट मैं एक्सपेक्ट करूंगा, तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। तो काफ़ी हद तक मैच टॉस पे भी डिपेंड करेगा। तो क्रेग यंग को भी अभी ड्रॉप करके चल रहा हूँ, मात्र पंद्रह परसेंट लोग टीम में ट्राई कर रहे हैं, अपने होम ग्राउंड पर खेलने वाले हैं भाई। ग्रैंड लीग का बहुत अच्छा ये मैच है, ग्रैंड लीग में आप लोग अच्छा इन्वेस्ट कर सकते हो आ, कर सकते हो। और ग्रैंड लीग में यार लिमिटेड इन्वेस्ट ही होता है, कितना करोगे। बाकी अब्बास आफरीदी को भी जीएल में ही ट्राई करना, ठीक है। मैंने टीम बना रखी है, आप लोगों को दिखाता हूँ, जहाँ पे कैप्टन मेरे बाबर आजम, वाइस कैप्टन कुटेस कैंपर हैं, लेकिन बॉलर्स को मैं टीम में बढ़ा सकता हूँ। अब देखो विकल्प की बात कही जाए तो रिजवान के साथ सीवीसी जा सकते हो। शादाब खान, मार्क आइडर भी एक प्रॉपर ऑलराउंडर हैं आजकल। देखो हाँ, हैरी टेक्टर भी बॉलिंग करते हैं, तो आयरलैंड के नंबर्स ऑफ बॉलर्स गिनना काफ़ी ज़रूरी है कि कितने इनके तरफ से प्रॉपर बॉलर खेल रहे हैं, ये तो टॉस के बाद ही पता लग पाएगा। तो telegram पर रहना उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है। आप देखो जो लास्ट नाइट मैच खेला गया था आईपीएल का, अल्ट्रा क्लीन स्वीप हुआ था भाई, जाके चेक कर लेना, ठीक है। telegram पे जुड़ने के लिए लिंक होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में, आ जाना, लिंक वर्क ना करे तब Cric2580 लिख करके सर्च करके यहाँ पे आ सकते हो। तो कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी। बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक।